तो दोस्तों, जैसा कि आपने लेटेस्ट एपिसोड में देखा कि तांग सेक्ट और सन मून रॉयल एकेडमी के बीच में एक भयंकर फाइट स्टार्ट हो गई थी, जिसमें वांग डोंगर काफी सीरियसली इंजर्ड हो गई होती है। वहीं दूसरी तरफ युहाओ ने भी उसका करारा जवाब दे दिया होता है, जिसके बाद केतु ने अपोजिट टीम के एक बंदे को काफी सीरियसली इंजर्ड कर दिया होता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि फाइनली शियो होंगचेंग बैटलफील्ड में एंटर करता है। लेकिन वही दूसरी तरफ युहाओ इस मैच से गिव अप कर देता है, जिस चीज से शियो होंगचेंग का काफी तगड़ा वाला मजाक बन के रह जाता है और वो भी गुस्से को अपने दिल की गहराइयों में दबा के वापस आ जाता है। और अब आगे क्या होगा देखेंगे अपनी इस वीडियो में। और हाँ, अगर आपको इसका अगला पार्ट जल्द ही इस चैनल पे चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से रख लेना, क्योंकि अब रियल फाइट शुरू होने वाली है। इस पार्ट की स्टार्टिंग होती है जहां जू तियारन कहता है जो अगला मैच होगा क्या वो ये लोग जीत सकते हैं, और इस सवाल को सुनकर जिंग होंगचेन भी परेशान सा हो जाता है और ये कहता है इस ओल्ड मैन को इन बच्चों में पूरा विश्वास है, ये तांग सेक्ट के लोगों को जिंदा कभी नहीं जाने देंगे। और तभी जू तियारन काफी इविल तरीके से गुस्से से कहता है कि तांग सेक्ट के मेंबर सरेंडर या फिर मरने ही चाहिए। और इस चीज को सुन के जूजी को युहाओं की काफी ज्यादा चिंता होने लगती है। हम तांग सेक्ट के रूम का सीन देखते हैं जहां पे केतु काफी गहरे सोच विचार में डूबा होता है। तो युहाओ इसके पास आकर पूछता है, सेकंड सीनियर ब्रदर क्या आप ठीक हैं? जिस पर केतु कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। और फिर केतु क्राउन प्रिंस जू तियारन की तरफ देखने लगता है, जिसके बाद तांग सेक्ट एरिना के अंदर आने लगती है। तो युहाओ कहता है डोंगर बाद में मेरे साथ ही रहना और प्लीज मुझे प्रोटेक्ट करना, और इसके लिए वांग डोंगर भी मान जाती है। और युहाओ कहता है इस टीम बैटल के लिए प्लीज आप सभी मेरे स्पिरिचुअल डिक्टेशन और मेरी की बात को मानेंगे लड़ने के लिए, और ना सिर्फ हमें ये जीतना है बल्कि हर हालत में हमें से एक भी मेंबर इंजर्ड नहीं होना चाहिए। और इस चीज के लिए पूरी तांग सेक्ट की टीम मान जाती है। और ये कहता है आगे जो होने वाला है वो ना सिर्फ एक कंपटीशन है बल्कि ये उससे ज्यादा एक लाइफ एंड डेथ मैच होगा, और एक छोटी सी भी गलती आपको काफी बुरी तरीके से हर्ट कर सकती है और यहाँ तक कि आपको मार भी सकती है। और फिर एरिना के अंदर सन मून रॉयल एकेडमी और तांग सेक्ट एक दूसरे के आमने सामने आ जाती है, और इस तरफ सियो होंगचेन इन सभी के सामने एक अजीब सी स्माइल करता है। और फिर ये रेफरी से कहता है रेफरी हम सरेंडर करते हैं। और इस चीज को सुनकर रेफरी दंग रह जाता है और कहता है क्या तुम शौ हो? और इस चीज को सुनकर यहाँ तक कि युहाओ भी शौक होता है, जबकि ये जो शियो होंगचेन होता है ये कहता है कि हाँ बिल्कुल हम सरेंडर करते हैं, जिसके बाद रेफरी के पास भी कोई और चॉइस नहीं रह जाती है। और ये अनाउंस करता है कि सन मून एकेडमी ने सरेंडर कर दिया है और इस मैच को तांग सेक्ट ने जीत लिया है। और फिर जू तियारन कहता है ये तो काफी अच्छी एडेप्टेबिलिटी है।
और इसने काफी अच्छा काम किया है। हॉल मास्टर होंगचेन आपके ग्रैंडसन ने काफी ज्यादा प्रोग्रेस की है। तो जिंग होंगचेन भी थोड़ा सा घबराते हुए कहता है, your majesty उन्होंने हमारे एम्पायर को ह्यूमिड किया है, प्लीज आप उन सभी को सबक सिखाना। और जिंग होंगचेन को ऐसा लग रहा था कि ये जो क्राउन प्रिंस है ये उनके ऊपर काफी गुस्सा होगा, लेकिन जू तियारन बिल्कुल भी गुस्सा नहीं होता है और ये कहता है, ये राउंड रोबिन तो अभी तो बस शुरू ही हुआ है। ग्रैंड मास्टर होयाओ ने पहले किस तरीके की पावर को अनलीश किया था? तो ये मिस्टीरियस सा ग्रैंड मास्टर कहता है, शायद ये पावर स्पिरिचुअल टाइप थी जो कि थर्ड आई का एक म्यूटेशन है और वो जो सोल स्किल है वह काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे डर है कि सेम लेवल का कोई भी उसे हरा नहीं सकता है। और तो और मुझे इतना विश्वास है कि मास्टर होंगचेन का जो ग्रैंडसन है उसके पास भी ऐसा कोई तरीका नहीं है, है जिससे कि वह इस स्किल से डील कर सके, और इसलिए ही उसने अपनी कैपेबिलिटीज को बचाए रखना चूज किया क्योंकि बदला लेने का मौका हमेशा मिलता है। और वहीं दूसरी तरफ युहाओ कहता है, सन मून स्क्वाड के साथ निपटना काफी ज्यादा मुश्किल होता जा रहा है। तो जू सांसी कहता है, मैं तो पहले से ही इस मौके का फायदा उठा के उन सभी को एक साथ ही निपटा देना चाहता था, लेकिन ऐसा लगता है कि वह काफी बुरी तरीके से डरे हुए हैं। तो जियांग ननन कहती है, मुझे नहीं लगता है कि वो लोग डरे हुए हैं, क्योंकि शियो होंगचेंग की आंखों के अंदर किसी भी तरीके का डर नहीं दिख रहा था। और ये बिल्कुल भी मत भूलो कि पाँच साल पहले ये सिबलिंग पहले ही सोल किंग्स बन चुके थे, जिसके बाद ये सभी लोग ही अपने होटल की तरफ जाने लगते हैं। लेकिन तभी रास्ते में वांग क्वियर युहाओ के पास आ जाती है। तो युहाओ कहता है, वांग क्वियर क्या कुछ हो गया है? जिस पर वांग क्वियर कहती है, हम श्रेक्स एकेडमी में हैं और हमें तुम्हारी मदद की कोई भी जरूरत नहीं है और मैं खुद भी उन्हें हरा सकती थी। जिस पर युहाओ कहता है, मेरा तुम लोगों की मदद करने का कोई भी इरादा नहीं था, बल्कि हम तो बस इस तरीके से अपनी ही मदद करने की कोशिश कर रहे थे और हम इस मैच को जीत चुके हैं, तो तुम लोगों को भी अपना बेस्ट देना होगा। और इस चीज को सुनते ही वांग क्वियर मुंह फेर के यहाँ से चली जाती है, जबकि डोंगर को समझ में नहीं आता है कि यहाँ पे ये क्या हुआ। जिसके बाद हम रात के समय युहाओ के रूम का सीन देखते हैं, जहाँ पे वांग डोंगर युहाओ के गालों को खींचते हुए चिल्लाते हुए कहती है, मैं तुम्हें दोबारा से इस आईसी पावर को इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देती हूँ और मुझे तुम्हारी ऐसी हालत बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जिस पर युहाओ कहता है, लेकिन ये तो बस बैटल के लिए ही था। और फिर ये कहता है, ठीक है ठीक है, और चलो मुझे तुम्हारी बैक पे जो जख्म है उसे चेक करने दो। तो वांग डोंगर शर्माते हुए कहती है, ये सुनने में कितना अजीब सा लगता है और तुम किसी और जगह पे छूने की तो हिम्मत भी मत करना। जिस पर युहाओ कहता है, क्या मैं उस तरीके का पर्सन हूँ और मेरे ब्लड के अंदर जो लाइफ गोल है वह सबसे बेस्ट मेडिसिन है। और फिर हम देखते हैं कि डोंगर ने अपने कपड़े उतार दिए हैं और इसके पीठ पर जो जख्म है उसे युहाओ हील करने लगता है। तो डोंगर कहती है, युहाओ इतनी देर हो गई, आखिर तुमने कुछ क्यों नहीं कहा? जबकि इस तरफ युहाओ के गाल लाल हो रहे होते हैं और जैसे ही डोंगर पीछे मुड़ के युहाओ की तरफ देखती है तो ये भी शर्म के मारे पानी पानी हो जाती है और ये तुरंत ही एक पिल्लो को उठा के युहाओ के मुंह पर मारती है और चिल्लाते हुए कहती है, आखिर तुम अपनी इन नजरों को कहाँ डाल रहे थे और कहाँ देख रहे थे? जिस पर युहाओ कहता है, मैं दुनिया की सबसे ब्यूटीफुल चीज को देख रहा था। और फिर डोंगर प्रिटी कह के मुंह फेर लेती है और डोंगर ने जो प्रिटी कहा होता है उससे युहाओ को भी कुछ समझ में नहीं आता है। और डोंगर कहती है, तुम्हारी पनिशमेंट आज की ये है कि तुम फ्लोर पे सोओगे। जिस पे युहाओ चौंकते हुए कहता है, डोंगर क्या हुआ, तुम तो इस पूरे समय कितनी ज्यादा जेंटल थी ना। जिस पर डोंगर थोड़ी सीरियस होते हुए कहती है, तो फिर मुझे सच सच बताओ, क्या तुम मेरे पहले वाले जेंटलनेस से ज्यादा प्यार करते हो या फिर मेरे अभी के इस लुक को? जिस पर युहाओ कहता है, मुझे नहीं पता, ये दोनों ही ठीक है, क्योंकि तुम्हारी जो जेंटलनेस है वह मेरे दिल को भी पिघला सकती है, लेकिन तुम्हारा ये जो गुस्सा है ये मुझे काफी फैमिलियर सा महसूस होता है। जिस पर डोंगर कहती है, पहले जब मैं लड़की बनी थी तब मुझे डर था कि तुम इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करोगे और मुझे अपने ब्रदर की तरह ही ट्रीट करोगे, और मैंने अपनी पूरी कोशिश की और अपना बेस्ट दिया लड़के की तरह एक्ट करने के लिए, और तब तुम्हारी काइंड ने मुझे जेंटल बनाए रखा। लेकिन आज वांग क्वियर को देखने के बाद मुझे रियलाइज हुआ कि ये जो मेरी जेंटलनेस है ये वो नहीं है, है जो असल में सच में मैं खुद हूँ, और अगर तुम मेरा जेंटल होना ही पसंद करते हो तो फिर असल में वो मैं नहीं हूँ जिसे तुम पसंद करते हो। इसलिए मैंने पहले की तरह बदलने की कोशिश की और मैं पहले की तरह ही वापस से बदलना भी चाहती हूँ, क्या ये ठीक रहेगा? और डोंगर की इन बातों को सुन के युहाओ दंग रह जाता है और फिर ये मन में कहता है, वैसे तो मैंने काफी कुछ डोंगर के लिए सैक्रिफाइस किया है, लेकिन डोंगर भी अपने आप को हर दम सैक्रिफाइस करती रही है और यहाँ तक कि इसमें अपनी पर्सनालिटी को भी चेंज करने की कोशिश की है, जो कि सच में काफी ज्यादा डिफिकल्ट रहा होगा। और फिर युहाओ डोंगर को गले लगाते हुए कहता है, डोंगर प्लीज मुझे माफ कर दो जो मैंने तुम्हारी फीलिंग्स को नजरअंदाज कर दिया, और तुम तो कितनी बड़ी बेवकूफ हो, क्योंकि इस चीज से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है तुम्हारी पर्सनालिटी कैसी है, लेकिन तुम हमेशा मेरी ही डोंगर रहोगी। तो डोंगर रोते हुए कहती है, मैं काफी लंबे समय तक तुम्हें अपना एक अच्छा दोस्त मानती रही हूँ, हालांकि इन दिनों एक छाया सी मेरे मन के अंदर मंडरा रही है और वह शैडो वांग क्वियर से ही आती है, और वैसे तो मैं जानती हूँ कि तुम्हारे दिल में सिर्फ मैं ही हूँ, लेकिन मैं वांग क्वियर की आंखों में भी काफी कुछ देख सकती हूँ, और शायद वैसे वह ऊपर से कूल दिखती हो, लेकिन वह पहले ही तुम्हारे काफी गहरे यार में पड़ चुकी है, जो कि एक किसी तरीके की स्पेस फीलिंग है और मैं तुम्हें जाने देना नहीं चाहती हूँ। और जितना ज्यादा मैं ये करती हूँ उतनी ही ज्यादा मैं अपने आप से को गिल्टी और डर महसूस करती हूँ, और जाने अनजाने में मैं तुमसे अटैच हो चुकी हूँ। लेकिन आज के मैच में मुझे रियलाइज हुआ कि मैं वांग डोंगर हूँ और एक ही तरीके की वांग डोंगर हूँ इस पूरी दुनिया के अंदर, और क्यों मुझे इनसिक्योर महसूस करना चाहिए और मुझे ही क्यों डर फील करना पड़ता है, ना ही मैं कोई इस्तेमाल करने वाली चीज हूँ।
और मैं मानती हूँ कि प्यार स्वार्थ है और मैं सब कुछ छोड़ सकती हूँ, लेकिन अपने लवर को नहीं, और मैं हर कीमत पर अपने लव को प्रोटेक्ट करना चाहती हूँ और मैं किसी को भी इजाजत नहीं देती हूँ इसे मुझसे छीन के ले जाने की। और ये कहते हुए डोंगर काफी फूट फूट के रो रही होती है। तो युहाओ इसे रोकते हुए कहता है, डोंगर ये मेरी ही गलती है जो मैंने तुम्हारी फीलिंग्स नजरअंदाज किया और मैं ही हूँ जिसे सही समय पर तुम्हारी सिचुएशन का पता नहीं चला। जिस पर डोंगर भी रोते हुए कहती, नहीं ये मेरी ही गलती है जो मेरा मानसिक संतुलन हिल गया है, जबकि तुम तो सिर्फ मेरे लिए ही इतनी बुरी तरीके से इंजर्ड हुए थे और ये सिर्फ एक मिरेकल था जो तुम अब भी जिंदा हो, इसलिए तुम्हारे लिए काफी मुश्किल होगा मेरी फीलिंग्स को नोटिस करना, जबकि तुम्हारे खुद की बॉडी इतनी बुरी हालत में है। पर युहाओ कहता है, चिंता मत करो, मैं अपने आप को संभाल सकता हूँ। और फिर डोंगर हंसते हुए कहती है, याद रखना कि दोबारा कभी इस तरीके की पावर को इस्तेमाल ना करो, क्योंकि मैं सच में तुम्हें इस तरीके से देखना पसंद नहीं करती हूँ। तो युहाओ भी खुश होते हुए कहता है, डोंगर मैं तुम्हारे लिए काफी खुश हूँ और मेरी बस तुम्हें इस तरीके से ही खुश देखने की इच्छा है। और इस राउंड रॉबिन टूर्नामेंट का जो फर्स्ट राउंड होता है वो सक्सेसफुली खत्म हो जाता है, लेकिन हम अब भी गेम के अंदर अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन को नहीं भूल सकते हैं। और ये जो तांग सेक्ट का नाम है ये काफी कम समय में ब्राइट कैपिटल सिटी के अंदर बातचीत करने के लिए काफी पॉपुलर टॉपिक बन गया होता है। और श्रेक्स एकेडमी के जो अपोनेंट्स थे फर्स्ट राउंड में वह उतने भी स्ट्रांग नहीं थे, लेकिन तब भी इन्हें एलिमिनेशन राउंड के अंदर लड़ना पड़ा और अंत में ये जीते भी। और ये जो राउंड रॉबिन कंपटीशन ये तो बस अभी शुरू ही हुआ है और अब से हर एक जो गेम होगा वो सभी टीम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा, खासकर उनके लिए जो एक बार ही हार चुके हैं। और आज की रात जो दूसरा young elite soul master tournament game है जो कि ब्राइट कैपिटल सिटी के अंदर काफी जल्द शुरू होने वाला है, और पब्लिक के लिए जो सबसे ज्यादा मोस्ट अट्रैक्टिव बेट होती है वो ये होती है कि वह पहला पर्सन कौन होगा जो कि कंपटीशन को कंप्लीट करेगा, और ये भी कि कितनी देर में, और ये अलग-अलग इंटरवल्स का होगा। और जो सबसे छोटा है वह आधे घंटे का है, जिसके बाद आधे घंटे से एक घंटा और एक घंटे से डेढ़ घंटा और फिर और भी। और ये चीज़ बिल्कुल भी सच नहीं है, है कि जितना ज़्यादा समय लगेगा उतनी ही कम बेट लगेगी, लेकिन बीच में टाइमिंग क्लोज होने की संभावना सबसे कम है, इसलिए दोनों ही एंड्स पे ऑड्स काफ़ी हाई है। और फिर तांगवू एक परिचय को देखते हुए कहता है, सेकंड ब्रदर मेरा नंबर छियासठ है जबकि आपका अट्ठासी है, और ये नंबर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन अभी सड़सठ लोग बचे हुए हैं सी जुई अलायंस की तरफ से, और इन सड़सठ लोगों के बीच में करीब एक दर्जन लोग हैं जिन्हें चैन एन के द्वारा स्पेशली मार्क किए गए थे। और कुछ मार्क्स तो ये भी दर्शाते हैं कि वो प्लेयर इतने क्वालिफाइड है कि वह सीधा नेक्स्ट राउंड के अंदर भी जा सकते हैं, और जबकि जो बाकी के हैं वो ये दर्शाते हैं कि वह बाकी के प्लेयर्स अपनी अपनी एबिलिटीज को छिपा के रख रखे हैं। तो वांग डोंगर कहती है, युहाओ मैं भी तुम्हारे गेम को देखना चाहती हूँ।
जिस पर युहाओ इसे फ्लाइंग किस देते हुए कहता है, ठीक है, मैं चैन के लोगों को कुछ अरेंजमेंट्स करने के लिए कह दूंगा। जिस पर वांग डोंगर कहती है, क्या तुम सच में वह सब कुछ करोगे जो मैं चाहती हूँ? जिस पर युहाओ कहता है, हाँ बिल्कुल मेरी रानी। और फिर हमें ग्रीन हाउस का सीन दिखाया जाता है, जहां पे हम दो स्पेशल बंदों को देखते जिन्हें देख के तांगवू मन में कहता है, ये अपनी नंबर प्लेट्स लेके नहीं आए हैं, इसलिए मैं इनकी आइडेंटिटी को भी नहीं जानता हूँ। और देखने के तो हिसाब से ये 27 या फिर 28 इयर्स के लग रहे हैं, और क्या ऐसा हो सकता है कि ये वर्चस हॉल के मेंबर्स हो। और तभी चैन दो नंबर प्लेट्स को इन दोनों बंदों के पास लाते हुए कहता है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस कंपटीशन को अटेंड करने के लिए, और ये रही आपकी नंबर प्लेट्स। और इन दोनों का नंबर 96 और 98 होता है। और इस चीज को देख के तांगवू मन में कहता है, क्या उन प्लेयर्स को स्पेशली जी शुई अलायंस के द्वारा इनवाइट किया गया है? और तभी चैन तांगवू के पास आके कहता है, उन दोनों प्लेयर्स को स्पेशली हमारी अलायंस के द्वारा इनवाइट किया गया है, और मुझे भी उनकी आइडेंटिटी के बारे में नहीं पता है, लेकिन सुपीरियर्स ने कहा है वो लोग काफी पावरफुल सोल इंजीनियर्स हैं। और तभी अनाउंस होता है, लेडीज एंड जेंटलमैन कंपटीशन अब शुरू होने ही वाला है, इसलिए सारे कंटेस्टेंट्स जल्द से जल्द अरीना में आ जाएं। और इस अनाउंसमेंट को सुनकर तांगवू और तांगसू जाने लगते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कंपटीशन शुरू हो चुका है, जहां पर तांगवू अपनी स्पिरिचुअल आइज का इस्तेमाल करते हुए मन में कहता है, प्लेयर 96 और 98 की जो मूवमेंट है वो काफी तेज है, और ना सिर्फ उनके एक्सप्रेशन काफी शांत से हैं, बल्कि उनके जो हाथ हैं वह काफी टेरिफाइंग स्टेबल है, और वह दोनों ही एक कार्विंग नाइफ को इस्तेमाल कर रहे हैं। और ऐसा दिखता है कि ये जो कार्विंग नाइफ है सोल पावर को एब्जॉर्ब करने के बाद से ही अलाइव है, और इसकी धार के किनारे पे एक सोल लाइट की एक लेयर भी है। और इस कार्विंग प्रोसेस के दौरान ये जो कार्विंग नाइफ है ये एक सॉफ्ट ड्रैगन रोर को इमिट करती है, और जिसके ऊपर ये इंग्रेव कर रहे हैं उसके मेटेलिक सरफेस पे सयान की एक लेयर अपीयर होती है। और ऐसा भी दिखता है कि वहां पे विंड एटिबल की नाजुक सी फ्लक्चुएशन है, और काफी हद तक लगता है कि ये लिस्टेड कार्विंग नाइफ्स में से एक है। और ये जो लिस्टेड कार्विंग नाइफ्स होती हैं ये टोटल 100 नाइफ्स होती हैं, और ये पूरे ही कॉन्टिनेंट में सबसे बेस्ट नाइफ्स होती हैं। और इनमें से ही एक सोल वरिंग कार्विंग नाइफ है। और इस लिस्ट में जितने भी कार्विंग नाइफ्स हैं उनमें सबसे ज्यादा पावरफुल चीज ये है कि इन सभी के पास अपनी अपनी खुद की कैरेक्टरिस्टिक्स और सोल पावर होती है, और जब इनसे सोल टूल्स को बनाया जाता है तब ये भी संभव होता है कि जो कार्विंग नाइफ्स की कैरेक्टरिस्टिक्स है वो इन टूल्स के अंदर आ जाए, जिससे कि उस लेवल से भी परे वो सोल टूल प्रोड्यूस होता है। और इस मामले में अभी युहाओं की किस्मत होती है, और ये परेशान होते हुए मन में कहता है, जो ब्लेड ऑफ लाइफ है वो आई ऑफ डेस्टिनी में मर्ज हो चुका है, और मैं नहीं जानता हूँ कि वह अभी कैसा दिखता होगा, और अगर जल्दबाजी में मैं उसे अभी भी बाहर निकालता हूँ तो वह सिर्फ बाकी लोगों का अटेंशन ही अपनी तरफ आकर्षित करेगा, इसलिए मैं लौटने के बाद ही उसे देखूंगा, और मेरी प्रेशियस नाइफ मुझे माफ करना। और करीब आधे घंटे बाद जो प्लेयर 96 और 98 होते हैं उन्होंने अपने सोल टूल को बना के सौंप दिए होते हैं और हाई रैंकिंग के साथ नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाते हैं। और जिन फोर्थ लेवल के सोल टूल्स को हुआ युहाओ और केतु के द्वारा बनाए गए थे वो सभी ही स्मॉल सोल कैनन्स थे और ये लोग मुश्किल से ही नेक्स्ट राउंड में पहुंच पाते हैं। और जब ये लोग बाहर आ जाते हैं तो वांग डोंगर कहती है, युहाओ क्या तुम बेवकूफ होने का दिखावा करके वापस से एडवांटेज लेने की कोशिश कर रहे हो? जिस पर युहाओ रोते हुए कहता है, मैं डम्ब होकर एडवांटेज लेने का कोई भी दिखावा नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं तो सच में एक नंबर का गधा हूँ और तीन लाख जो गोल्ड सोल कॉइन्स चले गए हैं उनसे अब मुझे काफी परेशानी हो रही है और जब हम होटल में पहुंच जाएंगे तब मैं सभी के सामने अपनी गलती को स्वीकार करूंगा। और युहाओ को इतना रोना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि ये उस समय के दौरान पूरे टाइम कार्विंग नाइफ के बारे में ही सोच रहा था। और युहाओ को इतना परेशान देख के केतु कहता है, कोई बात नहीं, अगर तुम हारे भी हो तो तुम अगली बार वापस से उसे हासिल कर सकते हो और परेशान होने की बजाय ये सोचो कि तुम उसे अगले राउंड में कैसे कमाओगे। जिस पर डोंगर कहती है, सीनियर ब्रदर देख के ऐसा लगता है कि आपने पहले भी गैम्बलिंग की है क्योंकि आप किसी एक्सपर्ट की तरह ही बोल रहे हैं। जिस पर केतु कहता है, जूनियर सिस्टर आज तुम इतनी खुश और लवली क्यों लग रही हो, क्या कुछ बात है? जिस पर वांग डोंगर कहती है, हाँ बिल्कुल कुछ अच्छा होने वाला है लेकिन मैं आपको नहीं बताऊंगी। और जब ये लोग होटल में लौट आते हैं तो युहाओ डोंगर से कहता है, तुम जाके आराम कर लो, मुझे अब भी कुछ काम करना है। जिस पर डोंगर इसके पास आके कहती है, तुम और भी क्या करना चाहते हो और जो भी करो मैं उसमें तुम्हारा साथ दूंगी और मुझे लगता है कि तुम मुझसे कुछ छिपा रहे हो और यहाँ तक कि तुम तो तीन लाख गोल्ड सोल कॉइन्स को भी हारने के बाद एक्साइटेड दिख रहे हो। और इस चीज को सुन के युहाओ थोड़ा सा परेशान सा हो जाता है, लेकिन ये फिर खुश होते हुए मन में कहता है, डोंगर सच में काफी अच्छी लगती है जब ये इस तरीके की होती है और इससे मुझे तब की याद आती है जब मैं इससे पहली बार मिला था, लेकिन बस थोड़ी सी सॉफ्टनेस की कमी से ऐसा दिखना थोड़ा और मुश्किल हो जाता है। और फिर युहाओ कहता है, मैं तुमसे कुछ भी नहीं छिपा रहा हूँ और मैं तो बस भूल गया था कि मेरे पास एक और चीज है। जिसके बाद हम युहाओ के फोरहेड पे गोल्डन लाइट को काफी जोर से ग्लो होते हुए देखते हैं और डोंगर भी युहाओ की वर्टिकल आई को ओपन होते हुए देख रही होती है। और जब वो ओपन होती है तो डोंगर हैरान होते हुए कहती है, ये तो काफी ज्यादा सुंदर है। और हम देखते हैं कि इसके अंदर से काफी ज्यादा लाइट भी एमिट हो रही होती है और उसे देखकर डोंगर काफी ज्यादा हैरान होती है। और युहाओ मन में कहता है, ऐसा दिखाई पड़ता है जैसे कि दूसरी दुनिया से कोई दरवाजा खुल गया हो। और तभी युहाओ के फोरहेड में से कोई चीज काफी जोर से ग्लो करते हुए बाहर निकल के आती है जो कि एक कार्विंग नाइफ होती है। और इस कार्विंग नाइफ को देख के युहाओ कहता है, ये ब्लेड मेरी आई ऑफ डेस्टिनी में क्रिएचर्स को प्रोटेक्ट करती है और अब ये इस रूप में ट्रांसफॉर्म हो चुकी है और ये जो वाइटल फोर्स है ये वापस लगातार फ्लो हो रही है।
और ये जो एलिमेंट्री फोर्सेस है ये हेवन और अर्थ से ट्रेवल करके मेरी बॉडी के अंदर आ रही है और इससे मुझे काफी कंफर्टेबल महसूस हो रहा है। और चलो अपनी सोल पावर को इसके अंदर इंजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। और जैसे ही ये ऐसा करता है तो ये ब्लेड एक्सपैंड हो जाती है और इस ब्लेड को इतना लंबा होता देख डोंगर भी काफी हैरान होती है। और जैसे ही ये ब्लेड इस टेबल को टच करती है तो ये टेबल भी डिसअपियर्ड हो जाता है। और डोंगर कहती है ये टेबल तो राख में बदल गई, आखिर ये यहाँ पर क्या हो रहा है? तो युहाओ बताता है इसे ब्लेड ऑफ प्रोटेक्शन भी कहते हैं और इसके पास पावर सारे ऑब्जेक्ट्स की वाइटल फोर्स को जज करने की है। और सारे ऑब्जेक्ट्स पर सुन के वांग डोंगर हैरान होती है। तो युहाओ कहता है हाँ, और बस वो लाइफलेस ऑब्जेक्ट होना चाहिए क्योंकि इसका जो एटेबल है वो लाइट है, इसलिए ये सारे ऑब्जेक्ट्स की वाइटल फोर्स को जज कर सकती है। और तो और ये किसी और ऑब्जेक्ट को वाइटल फोर्स भी दे सकती है। और इसके साथ मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं जिस अल्टीमेट आइस को अब्जॉर्ब करता हूँ, heaven and earth elementary forces से मेरी बॉडी के अंदर उससे रफ्तार काफी एक्सेलरेट हो जाती है। जिस पर वांग डोंगर कहती है तो फिर ये तो काफी अच्छी बात है और ये काफी बढ़िया होगा अगर ये तुम्हारी बॉडी को जल्द ही रिकवर होने में मदद कर सके तो। लेकिन रुको, ये तो लिस्टेड ब्लेड है ना, क्या तुम्हें इस चीज का डर नहीं है कि लोगों का ध्यान तुम पे जाएगा जब तुम कंपटीशन के अंदर इस ब्लेड को ले रखे होंगे? और इस चीज को सुनते ही युहाओ इल्यूजन वाली एबिलिटी को इस्तेमाल करता है और वो जो कार्विंग नाइफ होता है उसका पूरा हुलिया बदल देता है। और इस चीज को देखकर डोंगर खुश होते हुए कहती है तुम तो वास्तव में हर चीज कर सकते हो। और फिर युहाओ कहता है डोंगर मेरे लेटने में मदद करो क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये नाइफ मेरी प्रैक्टिस करने में मदद कर सके और मुझे लगता है कि ये तरीका मुझे जल्द ही हील कर सकता है। और फिर हमें दूसरे दिन के एरिना का सीन दिखाया जाता है जहां पर रेफरी अनाउंस करता है कि आज तांग सेक्ट का अपोनेंट सन मून एम्पायर से ब्राइट जेड सेक्ट होने वाला है। और नाना युहाओ को बताती है मैंने सुना है कि जो ब्राइट एंड जेड सेक्ट है वो एक सोल इंजीनियर सेक्ट भी है और कैपिटल सिटी के अंदर उसकी काफी हाई रेपुटेशन है और पिछली बैटल के अंदर वह काफी आसानी से जीत गए थे और करीब करीब उन्हें किसी भी तरीके की हानि नहीं पहुंची थी। और इसके अलावा जो उनका कैप्टन है वह हर दम एक टोपी को पहने रहता है और वो कभी भी स्टेज पर भी नहीं आया है और उसे छोड़ के सिर्फ छह ही लोग थे जो कि कम्पीट कर रहे थे, यहाँ तक कि वैसे वो टीम बैटल थी। और तभी हम यहाँ पर सन मून की टीम को भी आते हुए देखते हैं जो कि इनकी तरफ देख के खेल खत्म होने का इशारा कर रही होती है। और इसे ऐसा करता देख जू सांशी भी इसे चिढ़ाते हुए मिडिल फिंगर दिखाते हुए कहता है तुम एक नंबर के स्टूपिड इंसान हो। और तभी हम यहाँ पे ब्राइट एंड जेड सेक्ट को भी आते हुए देखते हैं और सच में जो इनकी कैप्टन होती है वो एक हेड को पहन रखी होती है और इन लोगों को देखकर युहाओ समझ जाता है यही ब्राइट एंड जेड सेक्ट है। और ये लड़की काफी इविल सी दिख रही होती है और ये तुरंत ही इन लोगों की तरफ अपने इविल ऑरा भेजती है जो कि काफी खतरनाक तरीके से इन लोगों की तरफ आ रहा होता है। और इसको देख के युहाओ भी हैरान होता है, लेकिन तभी लिंग सैनचेन इसके आगे आ जाता है और ये तुरंत ही काफी खतरनाक तरीके से अपना स्वॉर्ड ओरा रिलीज करता है।
और इस चीज को देख के ये लोग भी हैरान होते हैं और कहते हैं कि ये तो स्वॉर्ड इंटेंट है, जबकि ये लड़की थोड़ी सी घबरा सी जाती है। और लिंग सैनचेन को ऐसा करता देख युहाओ भी खुश होता है। और जब लिंग सैनचेन काफी खतरनाक तरीके से अपने स्वॉर्ड ऑरा को रिलीज कर रहा होता है तो इसे ऐसा करते हुए देख के शियो होंगचेन को इस पर काफी गुस्सा आता है और ये कहता है, लिंग सैनचेन क्या तुम भी सच में तांग सेक्ट को डिफेंड कर रहे हो? तो लिंग सैनचेन इसका कोई भी जवाब नहीं देता है और फिर ये इसकी बात को सुनकर कहता है, मुझे गलत समझने की कोशिश मत करना, मैंने बस सेक्ट को ज्वाइन करने के लिए स्कूल को छोड़ दिया है, या फिर बस हमें तुम्हारे Sun Moon Imperial Soul Engineering Academy के अंदर ऐसे ही बेकार पड़े रहना चाहिए था। और इस चीज को सुन के शियो होंगचेन को गुस्सा आता है तो ये कहता है, आखिर तुम्हें इतनी भी क्या दिक्कत है? और तभी रेफरी यहाँ पर आके कहता है, अपनी बकवास बंद करो, और क्या तुम कंपटीशन से डिस्क्वालीफाई होना चाहते हो? और अगर नहीं होना चाहते हो तो तुम्हारे लिए यही बेहतर होगा कि तुम अपने रेस्टिंग एरिया में चले जाओ। और फिर ये अनाउंस करता है कि राउंड रोबिन का जो फर्स्ट मैच है उसमें तांग सेक्ट के खिलाफ ब्राइट एंड जेड सेक्ट लड़ेगा और कंपटीशन के लिए दोनों ही पार्टीज अपने पहले पार्टिसिपेंट्स को भेज दीजिए। और इसी के साथ हमारा एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है।